Yes, welcome to electrical department. Central Electronics Limited सरकारी कंपनी की तरफ से रिक्रूटमेंट निकल कर आ रही है फॉर 2024, जहां पर ऑल इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। Permanent Job है, कोई कॉन्ट्रेक्चुअल job नहीं है। जूनियर इंजीनियर और टेक्नीशियन की पोजीशन के लिए वैकेंसीज निकाली गई हैं, जिसमें Diploma, आईटीआई और बीटेक के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। गवर्नमेंट कंपनी है तो आपको इसमें बेहतरीन सैलरी देखने को मिल जाएगा। क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, कौन कौन से ब्रांच के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, सारा कुछ इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहिए। तो यहाँ पर देख सकते हैं एम्प्लॉयमेंट न्यूज में CEL यानी कि सेंट्रल इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड की तरफ से अभी इसका शॉर्ट नोटिफिकेशन जारी किया गया है। वैकेंसी निकाला गया है सेंट्रल इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड, जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एंटरप्राइज है और ये department of scientific and industrial research के अंडर में आता है। ठीक है, इनकी तरफ से अभी शॉर्ट नोटिफिकेशन जारी किया गया है। बात कर लेते हैं कौन कौन सी पोजीशन के लिए वैकेंसी है। तो यहाँ पर देख सकते हैं जूनियर टेक्निकल असिस्टेंट की पोजीशन के लिए वैकेंसी है, जिसमें टोटल आपको पंद्रह वैकेंसी देखने को मिल जाएगा। यूआर के आठ वैकेंसी है, ओबीसी की तीन वैकेंसी है, एससी की दो और ईडब्ल्यूएस की एक वैकेंसी है। ठीक है, इसमें अगर क्वालिफिकेशन की बात करें तो अगर आपके पास थ्री ईयर का पॉलीटेक्निक Diploma है इलेक्ट्रॉनिक्स ब्रांच में, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल या फिर सिरेमिक इंजीनियरिंग में, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें कंपटीशन कम होगा, क्योंकि यहाँ पर देख सकते हैं मिनिमम वन ईयर का एक्सपीरियंस चाहिए। तो अगर आपने किसी भी कंपनी में वर्क किया है, इलेक्ट्रॉनिक्स, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल या फिर सिरेमिक से रिलेटेड कंपनी में वर्क किया है, तो आप इसमें एलिजिबल होंगे, अप्लाई कर सकते हैं। ये गवर्नमेंट कंपनी है और आपका इसमें Permanent Job होगा। नेक्स्ट वैकेंसी है टेक्नीशियन की पोजीशन के लिए, टेक्नीशियन ए और टेक्नीशियन बी की। और इसमें बात करें तो यूआर की छः वैकेंसी है, ओबीसी की तीन, एससी की दो और ईडब्ल्यूएस की एक। इसमें क्वालिफिकेशन की बात करें तो अगर आप टेंथ पास है और उसके बाद आपने आईटीआई किया है, इलेक्ट्रॉनिक्स ट्रेड चलेगा, इलेक्ट्रीशियन, फिटर और मैकेनिस्ट, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अब आपने कहीं भी वन ईयर का अगर एक्सपीरियंस है आपके पास तो आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। अभी इसका फुल नोटिफिकेशन आएगा तो बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि वन ईयर अप्रेंटिसशिप को एक्सपीरियंस में काउंट किया जाएगा नहीं। लेकिन यहाँ पर आईटीआई वालों के लिए अच्छा अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि आईटीआई वालों के लिए अगर वो वन ईयर का अप्रेंटिसशिप करते हैं तो उनका एक्सपीरियंस में काउंट होता है, जो कि हमने पहले आपको एक नोटिफिकेशन आया था उसमें लिखा गया था, बताया गया था। ठीक है, नेक्स्ट वैकेंसी है इसमें ऑपरेटर की पोजीशन के लिए, जिसमें अगर आप ट्वेल्थ पास हैं तब भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं और ट्वेल्थ आपका साइंस और मैथ सब्जेक्ट से होना चाहिए और इसमें भी मिनिमम वन ईयर का एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है। ठीक है, इसके बाद क्लर्क और ड्राइवर की वैकेंसी है, अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हैं तो इसमें भी आप लोग देख लीजिएगा। अब बात करते हैं इसमें कितनी से, कितना आपको सैलरी मिलेगा इसमें। तो जूनियर टेक्निकल असिस्टेंट जो कि जूनियर इंजीनियर के इक्विवेलेंट है, इसमें आपका बेसिक पे होगा बाईस हज़ार दो सौ पचास रुपये, जो कि तीन परसेंट का हाइक देखने को मिलेगा। उस हिसाब से आपका इसमें पचहत्तर हज़ार पर मंथ तक सैलरी आपको देखने को मिलेगा। लेकिन आपको सभी प्रकार के अलाउंस मिला दें इसमें तो आपको चालीस से पैंतालीस हज़ार रुपये अप्रॉक्स सैलरी देखने को मिल जाएगा पर मंथ। एज लिमिट की बात करें तो इसमें कोई इशू नहीं है। एक तीन दो हज़ार चौबीस तक आपका एज काउंट किया जाएगा। आपका एज जो है पैंतीस साल से अधिक नहीं रखा गया है। इसके बाद जो टेक्नीशियन की वैकेंसी है, टेक्नीशियन ए और टेक्नीशियन बी का, इसमें आपका बेसिक पे सत्रह हज़ार पाँच सौ होगा और इसमें एज लिमिट की बात करें तो मैक्सिमम एज आपका पैंतीस साल से अधिक नहीं होना चाहिए।
सभी में एज लिमिट की बात करें पैंतीस साल है। इसके बाद ऑपरेटर की वैकेंसी में भी सेम एज क्राइटेरिया रखा गया है। ठीक है, इसके बाद इसमें यही बताया गया कि आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। अप्लाई करने की जो अंतिम तिथि है छः अप्रैल तक अप्लाई कर पाएंगे। अभी इसकी ऑफिशियल साइट पर हमने आज देखा तो इसका अभी तक फुल नोटिफिकेशन नहीं आया है। जैसे ही एक या दो दिन में फुल नोटिफिकेशन आएगा और अप्लाई लिंक एक्टिव हो जाएगा तो आपको अपने हम TELEGRAM चैनल पर और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड कर देंगे, वहां से क्लिक करके आप अप्लाई कर सकते हैं। ये बिल्कुल Permanent Job है और काफ़ी अच्छी वैकेंसी है और इसमें कंपटीशन क्या कम होगा क्योंकि वन ईयर का अप्रेंटिसशिप और वन ईयर का एक्सपीरियंस वाले कैंडिडेट ही इसमें होंगे। तो अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हैं, एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, जरूर से अप्लाई कीजिएगा। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो आज की इस वीडियो में केवल इतना ही। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इसी प्रकार से टेक्निकल फील्ड से जॉब अपडेट पाने के लिए TELEGRAM चैनल ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर इस प्रकार की वैकेंसीज को हम अपडेट कर देते हैं।